दोस्तों, आज हम देखेंगे एक बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एप्लीकेशन जो कि ETMONEY application है। आप पहले भी सुने होंगे और यूज़ भी किए होंगे, लेकिन आज हम देखेंगे कि कैसे आप ETMONEY application के अंदर अपने आप को रजिस्टर करोगे और अपना जो पहला Investment account है इसके अंदर कैसे ओपन करोगे। तो दोस्तों, सबसे पहले ETMONEY जो एप्लीकेशन है उसको आप अपनी मोबाइल के प्ले स्टोर के अंदर इसको सर्च करिए और ETMONEY mutual funds S I P portfolio tracking app करके जैसे स्क्रीन पे आपको दिख रहा है ऐसे आएगा, तो उसको आप Download कर लीजिए। दोस्तों, ये टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप का एक एप्लीकेशन है जो कि आपको म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना और आपको हेल्थ इंश्योरेंस आप यहाँ से अपनी मोबाइल के थ्रू लोन भी अप्लाई कर सकते हो, अपना क्रेडिट कार्ड भी अप्लाई कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें यहाँ से कर सकते हो। अब जैसे एप्लीकेशन को ओपन करोगे Download के बाद यहाँ पे कंटिन्यू विथ गूगल या use another option, use another option पे आपको मैनुअली आपका सारा ईमेल आईडी वगैरह देना पड़ेगा। तो इससे अच्छा आप जिस ईमेल अकाउंट के साथ गूगल के साथ लॉगिन हो जीमेल अकाउंट से, आप वहीं से कर लीजिए। यहाँ पे अगर आपका एक से ज़्यादा अकाउंट है यहाँ पे चूज़ करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, तो आप जिस अकाउंट के साथ खोलना चाहते हो तो उसको चूज़ कर लीजिए। यहाँ पे जैसे आप चूज़ करोगे तो आपको कंटिन्यू पूछा जा रहा है, यहाँ पे कुछ एक चीज़ अलाउ करना पड़ेगा ETMONEY applications को। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, प्रिपेयरिंग योर प्रोफाइल, यहाँ पे आपकी जीमेल अकाउंट के अंदर जो भी आपका डाटा होगा उसको फेच करने के बाद यहाँ पे ये ऑटो आपका प्रोफाइल को क्रिएट कर लेता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो होम इंटरफेस है इसका, इस एप्लीकेशन का यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे सबसे ऊपर आपको आ रहा है कि स्टार्ट इन्वेस्टिंग विथ ETMONEY। अगर आप एक म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपना जो सफ़र है वो शुरू कर सकते हो। और नीचे आपको अलग-अलग इन्वेस्टमेंट्स और सेकंड पे आपको insurance, then cards and loans. दोस्तों, इन्वेस्टमेंट्स पे आपको अलग-अलग तरह की यहाँ पे म्यूचुअल फंड्स मिल जाएगा। जैसे कि आपको पता होगा कि अलग-अलग mid cap, large cap, blue chip fund, यहाँ पे ई एल एस एस जो कि टैक्स सेविंग फंड्स होते हैं, वहाँ पे भी आपको म्यूचुअल फंड के हिसाब से आपको यहाँ पे इन्वेस्ट करने के लिए बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो आप जैसे यहाँ पे होम स्क्रीन ही ओपन करोगे वहाँ पे आपको अलग-अलग कैटेगरी की यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए डायरेक्ट म्यूचुअल फंड्स पे आप जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे tax saver, high growth folio, ये सारा चीज़ यहाँ पे है। और यहाँ पे तीन तरह की इक्विटी, डेप्ट, हाइब्रिड, अलग-अलग जो म्यूचुअल फंड के सेगमेंट्स होते हैं यहाँ पे वो भी आपका अवेलेबल है। आप जिस कैटेगरी के अंदर अपना इन्वेस्टमेंट शुरू करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। दोस्तों, ये एक आ, मैं आपको सारा चीज़ दिखाने की एक मतलब है कि ये बहुत बेहतरीन एप्लीकेशन है दोस्तों। यहाँ पे आपको अगर आप बिगनर हो, यहाँ पे आप अपना बिग शुरुआत कर सकते हो दोस्तों। दोस्तों इससे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपका इक्विटी क्या है, डेप्ट क्या है, हाइब्रिड क्या है, ये सारे चीज़ आप पता कर लीजिए। यूट्यूब के अंदर बहुत सारे वीडियोज़ हैं जो आपको मिल जाएगा। तो अगर आपको इक्विटी के अंदर इन्वेस्ट करना है तो देखिए यहाँ पे large cap, mid cap, P L S S, international, multi cap, बहुत सारे अलग अलग सेगमेंट्स के आपको फंड्स मिलेंगे। तो अगर बिगनर हो आप कहीं से भी शुरू कर सकते हो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट करना बहुत अच्छा है दोस्तों। तो then आप यहाँ पे इंश्योरेंस भी चेक कर सकते हो, आपका हेल्थ इंश्योरेंस। यहाँ पे आप कार्ड्स एंड लोन्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सीधा क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हो यहाँ से, और अपना लोन भी अप्लाई कर सकते हो दोस्तों। यहाँ पे क्रेडिट कार्ड के लिए दो बैंक्स यहाँ पे ऑफर्स देते हैं, आरबीएल बैंक और एसबीआई बैंक। और लोन के लिए यहाँ पे one time approval, many time loans, ये आरबीएल का है। आप एक बार जैसे अप्रूवल हो जाता है तो बार बार आप यहाँ से लोन ले सकते हो। और नेक्स्ट अगर देखेंगे पर्सनल लोन, यहाँ पे दो बैंक आपको ऑफर देते हैं पर्सनल लोन जो कि ट्वेंटी लैक्स तक है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इंडिया बुल्स धनी एप्लीकेशन के थ्रू। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दोस्तों आपको ऑफर मिलता है। तो यहाँ इससे पहले आप अपना इन्वेस्टमेंट अकाउंट उसको वेरीफाई करना पड़ेगा। इसके साथ आपका एक पैन कार्ड नंबर और आपका जो बैंक डिटेल इसको लिंक करना पड़ेगा। इसके बाद ही आप कुछ कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे, डैशबोर्ड की जो टॉप राइट कॉर्नर पे थ्री डॉट्स था वहाँ पे जैसे ही क्लिक किए तो यहाँ पे आपका प्रोफाइल वाला पेज ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप अपना हिसाब से फ़ोटो क्लिक करके गैलरी से सेट कर सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट अकाउंट ये ओपन करना होगा। इसलिए आप जैसे ही क्लिक करोगे ओपन पे, आपको यहाँ पे एंटर your pan, यानी पैन नंबर आपको मांगा जा रहा है। आप कार्ड को स्कैन भी कर सकते हो आपका पैन कार्ड को, अदरवाइज आप अपने पैन नंबर यहाँ पे दे सकते हो। यहाँ पे जैसे आप ओके करोगे then आपका नाम आ गया है और यहाँ पे आपको पूछा जा रहा है आप इंडियन हो कि नहीं, तो आप यहाँ पे यस करोगे। Then आपका ऐड बैंक अकाउंट, यहाँ पे आपका जो जिस नंबर से आप इस ETMONEY application के अंदर उस बैंक को लिंक करना चाहते हो, यहाँ पे वही बैंक अकाउंट का यहाँ पे नंबर दीजिए दोस्तों। आ, हो सकता है आपके पास एक से ज़्यादा बैंक अकाउंट्स होगा, लेकिन आप जिस अकाउंट के साथ ETMONEY application को ट्रांजैक्शन करना चाहते हो आप वही अकाउंट को यहाँ पे दीजिए। Then आप जैसे ही बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे जैसे हम यहाँ पे एंटर कर चुके हैं, आप अपना बैंक नंबर यहाँ पे अकाउंट नंबर यहाँ पे जैसे ही सबमिट करोगे then आपको कंफर्मेशन के लिए पूछा जाएगा I confirm that the above bank account number is mine, यानी ये आपको बिलोंग करता है। आपको इसको कंफर्मेशन देने के बाद यहाँ पे पूछा जा रहा है ये Savings अकाउंट है या करंट अकाउंट है। यहाँ पे हमारा जो अकाउंट नंबर है वो Savings अकाउंट है और आपको यहाँ पे आपका I F S C code मांगा जा रहा है, यानी आपका जो बैंक अकाउंट है किस ब्रांच के अंदर आता है। तो यहाँ पे मैं अपनी जो I F S C code यहाँ पे दे चुका हूँ, आप सीधा आराम से गूगल से भी मिल सकता है, आपकी पासबुक के अंदर आपका I F S C code लिखा जाता है। Then देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका जो बैंक डिटेल है उसको कंफर्म करने के बाद फेच कर लिया गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पे verifying your bank account you may see a credit of one rupees, यानी ETMONEY application के ज़रिए आपके बैंक अकाउंट में एक रुपया जमा किया जाएगा, जो कि आपको मैसेज के थ्रू या आपके बैंक की जो ट्रांजैक्शन अगर आप चेक करोगे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों। तो ये बहुत बढ़िया पहल है कि एक रुपया डाल के आपके बैंक अकाउंट के अंदर आपका बैंक अकाउंट को वेरीफाई किया जाए। देखिए दोस्तों, जब तक आपके अकाउंट के अंदर एक रुपया क्रेडिट नहीं होता, आपको मैसेज नहीं आता, तो ये मैसेज आ सकता है आपको, जो कि sorry we couldn't verify your bank account. तो यहाँ पे अलग अलग तरीके हैं। यहाँ पे आप अपनी जो चेक बुक के एक चेक पेज को क्या कर सकते हो, यहाँ पे कैंसिल लिख के उसको अपलोड कर सकते हो। अदरवाइज़ आपका जो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे अपना जो अकाउंट स्टेटमेंट है उसको भी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। अपलोड यानी आप अपनी गैलरी के अंदर होना चाहिए, वहाँ से आप सीधा अपलोड करिए। अदरवाइज़ आप अपना पासबुक के फ़ोटो भी खींच के यहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ये तुरंत then verify हो जाता है। यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लेता दोस्तों, आप अगर ये चीज़ें अपलोड करते हो तो पाँच से दस मिनट के अंदर आपको कॉल आ जाता है etmoney application के ज़रिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पे your bank account is verified, जो कि जैसे ही एक रुपया हमारे अकाउंट के अंदर क्रेडिट होता है तो ये जस्ट, जस्ट उसी टाइम ये वेरीफाई हो जाता है। आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका वेरिफिकेशन ओके हो जाता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, आपको etmoney की तरफ से वन रुपीज़ क्रेडिट हो चुका है और ये जैसे ही क्रेडिट का मैसेज आता है आपके अकाउंट ऑलरेडी वेरीफाई हो जाएगा, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे आपको सेट ऑफ investment account करना पड़ेगा। जैसे आप क्लिक करोगे आपको कुछ एक अपना जो पर्सनल डाटा है वो मांगा जाएगा आपको। जैसे कि यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना डेट ऑफ बर्थ एंटर करना पड़ेगा और यहाँ पे नीचे क्लिक करना पड़ेगा I authorise etmoney to verify my details using PAN, यानी पैन कार्ड से इसको वेरीफाई करना पड़ेगा etmoney के द्वारा। Then आप सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल में आपका जेंडर पूछा जा रहा है, मेल फीमेल अदर्स, जो भी आप देना चाहते हो दे सकते हो। Then आपका marital status, married unmarried others, और यहाँ पे आपका मदर्स नेम पूछा जाएगा, आप अपनी मदर्स नेम यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। Then आपका फादर्स नेम ऑलरेडी फेस कर लिया गया आपके बैंक अकाउंट से। Then अगर आप मैरिड हो तो आपका स्पाउस नेम पूछा जाएगा। स्पाउस यानी अगर आप वाइफ हो तो अपना हस्बैंड नाम यहाँ पे एंटर कर सकते हो, और अगर आप हस्बैंड हो तो अपना वाइफ के नाम यहाँ पे एंटर कर सकते हो। Then जैसे सबमिट करोगे यहाँ पे एंटर your mobile number, आप जिस मोबाइल नंबर से etmoney को लिंक करना चाहते हो यहाँ पे आप उसको एंटर करते ही आपको एक etmoney की तरफ से ओटीपी आएगा और ओटीपी यहाँ पे एंटर करने के बाद आपका मोबाइल नंबर लिंक हो जाता है। Then next step में आपको पूछा जाता है your signature, यानी आप डिजिटली सिग्नेचर यहाँ पे स्क्रीन पे कर सकते हो, अदरवाइज एक सिग्नेचर करके सफ़ेद कागज़ के अंदर आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। तो हम ऊपर वाला करेंगे tap tap here to sign on screen, यानी हम ऑन स्क्रीन सिग्नेचर करेंगे। अगर आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है तो नीचे वाला ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। जैसे कि आप डिजिटल साइन यानी स्क्रीन पे साइन करने का ऑप्शन लेते हो तो आपका जो मोबाइल की स्क्रीन है वो पोर्ट्रेट से सीधा लैंडस्केप मोड में आ जाता है। यहाँ पे आप अपना स्क्रीन के ऊपर अपना जो साइन है यहाँ पे आराम से कर सकते हो। बहुत ज़्यादा एरिया मिलता है आपको साइन करने के लिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ पे अपना हम साइन कर चुके हैं।
और यहाँ पे हम अपलोड करेंगे। देखिए यहाँ पे सारा चीज़ हो चुका है, सिग्नेचर अपलोड हो चुका है। और जैसे हम डिटेल को कंफर्म करेंगे देन आपको ऑक्यूपेशन पूछा जाएगा, आपका ग्रॉस एनुअल इनकम पूछा जाएगा, देन कंट्री ऑफ बर्थ पूछा जाएगा, देन सिटी ऑफ बर्थ पूछा जाएगा। ये आप अपने हिसाब से यहाँ पे एंटर कर लीजिएगा। जैसे कि मैं अपनी प्राइवेट जॉब, देन अपना जो ग्रॉस इनकम है एक से पाँच lakh, then country of birth अपना प्यारा भारत है, देन मेरा सिटी ऑफ बर्थ भुवनेश्वर है। देन आपको नॉमिनी इन्फॉर्मेशन मांगा जा रहा है। यहाँ पे आप अपना नॉमिनी, अपना मदर फादर, अपनी हस्बैंड वाइफ, अपने बच्चे, किसी का भी यहाँ पे नॉमिनी डिटेल डाल सकते हो। तो यहाँ पे एक से ज़्यादा भी नॉमिनी आप डिटेल डाल सकते हो, आप स्क्रीन पे देख सकते हो। देन आप जैसे ही नॉमिनी डिटेल कंफर्म करते हो, ये सारा चीज़ आपका एंटर हो चुका है। यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि जो पैन कार्ड और बैंक अकाउंट के अंदर थोड़ा सा माइनर मिसमैच आया था, यहाँ पे उसको क्लैरिफाई कर, कर लिया गया है। यहाँ पे आपको दो डिक्लेरेशन देना पड़ता है दोस्तों, यानी आप पॉलिटिकली एक्सपोज नहीं हो, यानी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में आप पार्टिसिपेट नहीं करते हो, और जो है आप इंडिया के अंदर ही टैक्स पे करते हो। I pay tax only in India, दूसरे आप दूसरे कंट्रीज़ में आप टैक्स पे नहीं करते हो। तो इस सारी चीज़ को आप जैसे ही टिक करोगे देन एग्री करना होता है। और यहाँ पे दोबारा आपको लेट्स रिव्यू योर डिटेल्स, यानी आपका जितने भी डिटेल यहाँ पे सबमिट किए हो ये सारा चीज़ यहाँ पे रिव्यू किया जाता है। आपको स्क्रीन पे आ जाता है। आप हर एक चीज़ को अच्छे से चेक करने के बाद, रीचेक करने के बाद यहाँ पे कंफर्म जैसे ही क्लिक करोगे, देखिए your investment account is submitted successfully, you can start investment now. तो यहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट अकाउंट दोस्तों क्रिएट हो जाता है और अपना जो इन्वेस्टमेंट है आप यहाँ से आराम से शुरू कर सकते हो। तो दोस्तों हम देखते हैं यहाँ पे अपना इन्वेस्टमेंट अकाउंट सेटअप होने के बाद अपना जो पहला म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट कैसे यहाँ पे शुरू कर सकते हो। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको सबसे ऊपर बताया जा रहा है you are all set to make your first investment. और यहाँ पे अगर आपका पहले से कोई आप म्यूचुअल फंड चूज कर रखे हो, यहाँ पे आप सीधा उसको सर्च करके इन्वेस्ट वहाँ पे कर सकते हो। अदरवाइज जस्ट यहाँ पे मैं एक एग्जांपल के तौर पे मैं आपको एक म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करके दिखा देता हूँ। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे कोई भी म्यूचुअल फंड एक उठाता हूँ आपको यहाँ पे जस्ट एग्जाम्पल के तौर पे दिखाने के लिए। तो जैसे हम यहाँ पे आ, एक म्यूचुअल फंड को सिलेक्ट किए हैं, यहाँ जैसे आप इन्वेस्ट नाउ पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपका monthly S I P oblique lump sum आप एट ए टाइम में अगर इन्वेस्ट करना चाहते हो वो भी कर सकते हो, मंथली एस I P भी कर सकते हो। और यहाँ पे आपको डेट पूछा जा रहा है, आप जिस डेट को चूज़ करना चाहते हो हर महीना उसी डेट को आपके अकाउंट से उस अमाउंट को डिडक्ट किया जाएगा। यहाँ पे setup of your easy pay, यानी आप एक बार इजी पे अगर चूज़ कर लेते हो, सेटअप कर लेते हो, तो आपका अकाउंट के अंदर से अपने आप ऑटोमेटिकली उस तारीख के अंदर अपना जो एस I P amount है वो डिडक्ट हो जाएगा, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ई जी पे का यहाँ पे एक लिमिट सेटअप किया जाता है, आप अपने हिसाब से यहाँ पे लिमिट सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का लिमिट कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे आप ओके करोगे तो यहाँ पे पूछा जा रहा है इंक्रीज लिमिट, ये बार बार आएगा। तो अगर आपको लिमिट इंक्रीज़ करना है यहाँ पे आप इंक्रीज़ कर लीजिएगा, अदरवाइज़ आपको कंटिन्यू करना होगा। आप जैसे ही कंटिन्यू करोगे यहाँ पे अपना जो लिंक्ड अकाउंट है उसका नेट बैंकिंग के पेज के अंदर आपको रीडायरेक्ट कर लिया जाएगा। आप वहाँ से अपना ओटीपी के बाद अपना पेमेंट यहाँ पे कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ तक था एक छोटा सा INFORMATIVE वीडियो। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। Please subscribe my channel and click the bell icon for quick updates. मैं ऐसे छोटे-छोटे INFORMATIVE वीडियो बना के लाता रहता हूँ। Thanks for watching, love you all.